Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पे पेज वाइज डिस्कशन करते हैं, पर्टिकुलर न्यूज़ को बताते हैं कैसे UPSC प्रीलिम्स में पूछी जाएगी, कैसे मेंस में पूछी जाएगी। Monday to Friday answer writing की जाती है, कंप्लीट न्यूज़पेपर एनालिसिस दिया जाता है। ना सबसे पहला ओवरऑल सेक्शन क्या रहता है, जिसने कल का न्यूज़पेपर प्लस कल की जो 10 अक्टूबर के प्रीलिम्स के पेपर हुआ था तो उसके बेसिस पर देख लेना कैसे क्वेश्चन आए हैं। सौ के सौ क्वेश्चन मैंने वीडियो में एक्सप्लेन किए हैं। नाउ सबसे पहला सेक्शन रहता है डेली हिंदू एनालिसिस का कि पर्टिकुलर जो भी न्यूज़ आई हैं हाईलाइटेड उनको डिस्कस कर लें। देखिए जितने भी पावर प्लांट हैं, थर्मल पावर प्लांट, वहाँ कोल की शॉर्टेज हो रही है। अब कोल के बारे में जानेंगे, टाइप्स ऑफ कोल जानेंगे और क्यों शॉर्टेज हो रही है, इंडिया कितना इंपोर्ट करता है या एक्सपोर्ट करता है। देखिए इन सब के बारे में पूरे एक डेटाबेस हमने क्रिएट किया है और उसको पूरा कोल के बेसिस पे एक ही चीज़ डिस्कस करेंगे। आज इनॉग्रेशन है इंडियन स्पेस एसोसिएशन का, ये क्या है इसको जानेंगे। और हर जगह आप अगर आपको देखेंगे पावर रेस्ट्रिक्शन लगाए जा रहे हैं, ठीक है। अब देखिए पावर रेस्ट्रिक्शन कोल ना होने की वजह से लगाए जा रहे हैं। स्टेट अभी चिंता में है, दिल्ली सरकार अभी चिंता में है कि जितने भी थर्मल पावर प्लांट है जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है वहाँ पर कोल की शॉर्टेज हुई है, क्यों हुई है इसको डिस्कस करेंगे। फिर एडिटोरियल्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ताइवान की हिस्ट्री को जानेंगे, पूरी ताइवान की हिस्ट्री बताइए आज के एडिटोरियल में, उसको डिस्कस करेंगे। उसके बाद इंडिया और चाइना के बीच में डिसएंगेजमेंट जो हो रही है, वाइट पेपर क्या होता है, भारत सरकार अगर वाइट पेपर जारी करती है या वाइट पेपर में जानकारी क्या क्या होती है इसको जानेंगे, और आसाम गवर्नमेंट से कैसे ये रिलेटेड है, राइट। काला पानी का इशू जानेंगे, इंडिया और नेपाल के बीच में क्या रहा था, और केस स्टडी जानेंगे आज का एक स्टेट की, और स्टे, उड़ीसा स्टेट में एक डिस्ट्रिक्ट है क्योंझार, इसके बारे में विलेज की तरह इसको कंसिडर करेंगे। ए के ए की कू खान जो हैं उनका पर्टिकुलर अभी उनकी डेथ हो गई है और father of Pakistani nuclear bomb माने जाते थे। इनके बारे में जान लेंगे थोड़ा, क्योंकि यूपी पीसीएस अब मे बी पीसीएस पूछ सकता है, यूपी पीसीएस है, बिहार पीसीएस है, ये पूछ सकता है। ऐसा क्यों, उसको मैं डिस्कस करूंगा, क्योंकि यहाँ पर हमारे एनएसए अजीत डोभाल जी का बहुत बड़ा रोल था जो न्यूक्लियर जो चल रहा था उनका प्रोग्राम, उसको रोकने में और डिले करने में। But without moving further Telegram application download करनी है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। नाउ डेली के बेसिस पे Monday to Friday answer writing की जाती है और जितनी भी आंसर राइटिंग है वो हम आपको इसी ग्रुप में शेयर कर देते हैं। तो आपको ग्रुप ज्वाइन करते ही फ्री में ये जितनी भी आंसर राइटिंग की हैं वो हमने सेंड की हैं। अगर आप चाहते हैं आप भी हमारे साथ pr publication के साथ अपनी 2020, 2022, 2023 की UPSC की तैयारी करना, तो आप हमारा पेड प्लान ज्वाइन कर सकते हैं। yearly plan है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में, ये सब सर्विसेज आपको मिलेंगी पूरे एक साल तक, और तीनों प्लान एक साथ है नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ के। प्ले स्टोर में जाके pr publication application download कर सकते हैं, क्योंकि 15 अक्टूबर से हम 2022-2023 के लिए लाइव क्लासेस स्टार्ट करने वाले हैं पूरी होलिस्टिक अप्रोच के साथ, प्लस हैंडआउट जो नोट्स हैं वो भी आपको मिलेंगे हर एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के। ये प्लान्स कैसे लेने हैं, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हमारे हम आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप से ऐड कर लेंगे। ठीक है, अब यहाँ इलेक्शन आने वाले हैं, जनरल इलेक्शन भी आने वाले हैं, तो सिंपल सी बात है हर पॉलिटिकल पार्टी अपने अपने लीडर्स के बारे में कुछ कहेगी। अमित शाह जी ने बोला, मिस्टर मोदी ने तब ज्वाइन किया जब बारह लाख करोड़ रुपए का जो स्कैम चल रहा था, पॉलिसी पैरालिसिस चल रहा था, तब मिस्टर मोदी ने ज्वाइन किया। वो एक डिक्टोरियल हेयर्स ऑल व्यूज़, यहाँ पर बात की गई कि यहाँ पर मिस्टर मोदी हर एक को रिप्रेजेंट करते हैं, ऐसा बोला गया। हमारे काम का नहीं है, वही स्पीच जो स्टेटमेंट देते रहते हैं वो वाली बात है, बट जो हमारे काम का है वो न्यूज़ कौन सी है। सबसे पहले न्यूज़ है centre rebuts fears of power blackouts. देखिए यहाँ पर कोल शॉर्टेज की वजह से पावर सप्लाई में डिसरप्शन की बात की जा रही है। The government on Sunday said coal stocks at power plants would gradually improve and were currently sufficient for 24 days. अब यहाँ पर कोई कह रहा है ये तो नई दिल्ली की बात है, अलग अलग राज्य कह रहे हैं, कोई कह रहा है तमिलनाडु में पाँच छः दिन के लिए है, कोई कह रहा है यहाँ पर है, पर इसके पीछे क्या कारण है वो तो जानेंगे। उसके साथ साथ Coal India the ministry said was supplying more than 2.5 lakh tons daily to non power industry जैसे aluminium, steel, cement, reflecting the comfortable coal position in the country. अब कोल इंडिया अपने अपने अलग अलग स्टेटमेंट दे रही है, बट मेजर चीज़ पता क्या सिर्फ एक ही पर्टिकुलर न्यूज़ से चल जाएगा? नहीं। उसके साथ साथ देखो एक और न्यूज़ आई है, centre government turning a blind eye to coal crisis says Sisodia. अब डेप्यूटी सीएम हैं ये नई दिल्ली के। The Delhi government on Sunday attacked the centre over its failure to admit that there was a coal crisis in the country and said that it could lead to energy disruption if not tackled urgently. अभी इसको सही नहीं किया गया तो पूरे देश में कोल क्राइसिस आ सकता है। पावर जो सप्लाई आपके घरों में है वो भी काट दी जा सकती है, क्योंकि मेजर अगर मैं कहूँगा विद्युत बनाने के जो थर्मल पावर प्लांट होते हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर प्लांट होते हैं, वो स्टेट करते हैं, ठीक है, स्टेट के बोर्ड बनते हैं, आप तक पावर सप्लाई होती है, बट वो प्रोजेक्ट किसके होते हैं, या तो सेंटर के होते हैं, दो स्टेट के जॉइंट प्रोजेक्ट होते हैं, और सेंटर को तो पर्टिकुलर जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन का काम हर प्रोजेक्ट में होता है। जैसे टेहरी डैम, टेहरी डैम आपने सुना होगा उत्तराखंड में है, और जो भी जैसे उत्तराखंड का मैं अगर स्पेसिफिक डेटा बताऊं तो उत्तराखंड को बारह परसेंट रॉयल्टी मिलती है। कहने का मतलब उत्तराखंड का टेहरी डैम उसको बनाया है सेंट्रल गवर्नमेंट ने, उत्तर प्रदेश की सरकार ने टीएचडीसी बनाया था, उसके बेसिस पे जो भी अब इलेक्ट्रिसिटी जो है जनरेट की जाएगी उसका बारह परसेंट फ्री में किसको दी जाएगी, उत्तराखंड को। उत्तराखंड उसको बेचे या खुद यूज़ करे वो उसकी मर्जी है। और सिमिलर न्यूज़ है एक और पेज में कि many power station are facing a coal shortage with a fall in supply. Power utility देखिए साउदर्न स्टेट्स में स्क्रैम्बल कर रही है पावर रिस्ट्रिक्शन को हटाने के लिए, अभी हर एक स्टेट सेंटर से गुहार लगा रही है। मेजोरिटी ऑफ जो थर्मल पावर प्लांट हैं in various states were running with stock sufficiently only for three to four days, तीन से चार दिन के लिए। तमिलनाडु की मैं बात करूं, state power generating station average चार से साढ़े चार दिन का कोल बचा है उनके पास, ठीक है। The state had been recording a daily shortage of 120 megawatt से 200 मेगावाट तक जो सप्लाई है uh, पर कंजप्शन आवर जो है वो कम हो रही है। मैंने बोला ना, कोल की हेल्प से पानी को गर्म किया जाएगा, पानी से स्टीम निकलेगी, वो टरबाइन चलाएगी और उसके बेसिस पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होगी। और उसके बेसिस पर मेगावाट के बेसिस पर, जैसे डैम लगे रहते हैं ना हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर प्लांट में, डैम लगे रहते हैं, वो उनका कुछ कैपेसिटी होती है, कोई 25 मेगावाट से कम होते हैं, कोई 25 मेगावाट से बड़े होते हैं। इवन टीएचडीसी के बारे में बात करूं तो उसकी कैपेसिटी कुछ 2400 मेगावाट है, ठीक है, जो टेहरी डैम वाला प्रोजेक्ट है। 1000 तो फर्स्ट फेज़ में बन चुका है, 1000 मेगावाट की जनरेशन हो सकती है अभी आप बनाना चाहें तो। और चौदह सौ जो मेगावाट है उसका भी अभी डिवीज़न है, एक 1000 मेगावाट का है, एक 400 मेगावाट का, अलग अलग थोड़े से डैम उसी के नीचे कोटेश्वर अलग अलग डैम, जैसे पंचेश्वर में है उसके नीचे अलग अलग डैम है जैसे कोटेश्वर, वैसे बनेंगे। बट मेजर बात तो थी कि ये तीन न्यूज़ हमने पढ़ ली, तो आप सिर्फ हेडिंग जानेंगे इससे कि हाँ पावर शॉर्टेज हो रही है क्योंकि उसके पीछे क्या काम कर रहा है, कोल शॉर्टेज काम कर रहा है। आंध्र प्रदेश में भी ऐसा ही है कि अभी सप्लाई बहुत कम हो रही है, सत्तर हज़ार टन का कोल आना चाहिए तो यहाँ चालीस हज़ार का ही आ रहा है। तो कहने का मतलब ये है कोल शॉर्टेज, तीनों मोटी मोटी न्यूज़ या कंक्लूजन हमने ये निकाल लिया कि ये कोल शॉर्टेज हो रही है। अब जितना मैंने बोला सब भूल जाओ। अब आओ जो आपके क्वेश्चन में, जो आपके एग्ज़ाम में पूछा जाएगा वो कॉन्सेप्ट, क्योंकि ये तो था न्यूज़पेपर का जिससे पता चलता है करंट में क्या चीज़ चल रही है। अब एक चीज़ हम वो डिस्कस करते हैं जो हमारे खुद एक्सक्लूसिव नोट्स होते हैं, जिसमें एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो बनाए जाते हैं। और जिसने भी एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया अभी तक, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि 2022-2023 के लिए डेडिकेटेड 15 अक्टूबर से पढ़ाई होने वाली है। और उसी बेसिस पे जैसे यहाँ पढ़ाया जा रहा है वैसे लाइव क्लासेस में मैं पर्टिकुलर एप्लीकेशन में पढ़ाऊँगा pr publication की, बहुत मिनिमम चार्जेस होंगे और हर चीज़ कवर करवाई जाएगी, क्योंकि अभी तक तो सिर्फ करंट अफेयर के सिर्फ नोट्स बेस्ड हम आपको तैयारी करवा पाते थे। आ, हमने एप्लीकेशन ही इसलिए बनाई है ताकि आप लोगों को लाइव पढ़ाया जा सके, एक डेडिकेटेड टाइम आप लोगों के लिए निकाला जा सके स्पेसिफिक सब्जेक्ट के लिए, क्योंकि करंट अफेयर तो मैं करवाता हूँ, ये पब्लिक ग्रुप में है, ठीक है। चलिए Why is there a coal crisis in India? Bharat में क्यों है? सबसे पहले कुछ बैकग्राउंड जान लीजिए। भारत सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर है, कंज्यूमर है, प्रोड्यूसर है कोल का, and has the world fifth largest reserve. Bharat के पांचवा लार्जेस्ट रिजर्व है, चाइना है, साउथ अमेरिका है, तो बहुत सारे ऐसे जो देश हैं वो कोल रिजर्व रखते हैं। अब भारत पांचवा नंबर में आता है, फिर भी यहाँ कोल शॉर्टेज हो रही है। It mainly imports from Indonesia, Australia and South Africa से ये इंपोर्ट करता है, जब इसकी खुद की डोमेस्टिक कंजम्पशन भी पूर्ति नहीं होती है। How bad is is the situation? The situation is touch and go and could be uncomfortable for up to six months. The coal stocks as its thermal power plant can supply just a days of fuel. On October 1st, the power ministry said that 135 thermal power plants in the country had only average of 4 days of coal stocks left. ये मैंने न्यूज़ भी आपको यहाँ पर बता दी। अब ये अपने आप में मैटर ऑफ कंसर्न इसलिए है क्योंकि जितने भी कोल फायर्ड प्लांट है ना, थर्मल पावर प्लांट हैं या जो भी पावर प्लांट जिससे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है वो कोयले से बनाई जाती है, और 70% इंडिया का पावर जो सोर्स है कोल के वजह से होता है। तो मैं कहूँगा ऑल ओवर इंडिया में फिर पावर कट्स देखने आपको नॉर्मल लगेंगे। अब रीज़न क्या है, कारण क्या रहे, फिर जितने अभी तक हम डिटेल पढ़ते आए हैं, सुनते आए हैं, अब उसके कारण क्या है कि भाई साहब कोल शॉर्टेज हो रही है तो क्यों हो रही है। Heavy September rains in coal mining areas hit production, delivery and plant fail to build up their stocks pre monsoon. पहला देखिए, बहुत ज़्यादा बारिश होने के कारण जहाँ पर कोल की माइनिंग होती है, खुदाई होती है, प्रोडक्शन होता है, डिलीवरी होता है, वो डिसरप्ट होगा। सिंपल सी बात है, बारिश आएगी तो कोल माइनिंग अच्छे से नहीं हो पाएगी, वर्कर्स काम अच्छे से नहीं कर पाएंगे। पहला, diamond had outstrip supply despite increase buying from Coal India. Diamond had outstripped supply, दूसरा रीजन आपका ये है, राइट। तीसरा है sharp fall in the import due to high prices. अब जो इंपोर्ट हमारा होता था, अब कहने का मतलब क्या है, अगर दूसरा देश से अगर कोल आ रहा है तो उनमें प्राइसेस हाई होने के कारण हम कोल नहीं खरीद रहे हैं, डोमेस्टिक प्रोडक्शन अच्छा नहीं है, डायमंड बहुत तेज़ी से बाहर जा रहा है कंट्री के, राइट। ये सब एक रीजन है जो कि कोल शॉर्टेज के कारण है, आउटस्ट्रिप्ड हो रहा है diamond. Impact of the shortage, industry face electricity shortage, business बहुत ज़्यादा स्लो हो गए हैं। अब आगे क्या कर सकती है कोल इंडिया और NTPC limited are working together to raise output from mines. अब रिसेंट में भारत सरकार ने कुछ रिफॉर्म्स भी लिए हैं, जैसे आ, अभी सरकार ने कॉमर्शियल जो माइनिंग है वो अलाउ कर दी है with 50 blocks to be offered to private sector, यानी कि प्राइवेट सेक्टर भी कोल माइनिंग कर सकते हैं ताकि प्रोडक्शन जो है जल्दी जल्दी करवाया जा सके। अब इसके पीछे कुछ रीज़न है कि ठीक है कोल जो है account 55 percent of country energy needs, इसलिए कुछ मैंने यहाँ पर पॉइंट लिखे हैं जो आप अपने मेंस के लिए देख सकते हैं, अभी वो डिस्कस नहीं करेंगे, वो ये डिक्टेट करने वाले हैं जो आप लिख सकते हैं। नेशनल कोल इंडेक्स के बारे में यही न्यूज़ आ रही है तो इसको पूरी हम 20 मिनट के बेसिस पर कवर करेंगे। नेशनल कोल इंडेक्स क्या होता है, क्योंकि इसके चलते हुए अब UPSC पूछने लगी है डीप, बट हम ऐसा नहीं कहेंगे कि 2021 के पेपर के बेसिस पर ही पूरा एनालिसिस करेंगे, बट वो भी ठीक है, उसका एक रेफरेंस मैंने लिया है आज, तभी मैं नेशनल कोल इंडेक्स बता रहा हूँ मेंस के साथ साथ। Ministry of coal has started commercial auction of coal mines on revenue share basis, कि प्राइवेट सेक्टर भी कोल माइनिंग कर सकते हैं, हमको पैसा देना पड़ेगा आपको। एनएसआई क्या है फिर? एनएसआई एक प्राइस इंडेक्स है which reflect the change of price level of coal on a particular month relative to fixed base year. और जो बेस ईयर है एनसीआई का, ये याद रखना 2017-18, मतलब 2017-18 के बेसिस पर जितने हमारे पास कोल प्रोडक्शन हुआ होगा उसके रिस्पेक्ट में अभी कितना हुआ है उसी को कहते हैं change of price level of coal, ठीक है, तो उसी को कहते हैं हमारा NCI। The aim is to have index that will truly reflect the market price of coal. अभी के बेसिस पर पहला कितना प्रोडक्शन हमने किया और उसके बेसिस पर जो यही डिसाइड करता है कि कोल के प्राइसेस क्या होंगे। जैसे पिछली बार से इस बार ज़्यादा हुआ कोल, तो सिंपल सी बात है, हमारे पास सप्लाई तो बहुत ज़्यादा है, अगर डिमांड उतनी नहीं हुई तो मे बी कोल के प्राइसेस जो हैं घट सकते हैं, बट सप्लाई भी बहुत ज़्यादा आ रही है, उसकी डिमांड भी ज़्यादा हो रही है, तो प्राइसेस भी बढ़ेंगे। ओके, बेनिफिट क्या है? टैक्सेशन जो पर्पज़ है। सेकंड है calculation of upfront amount and intrinsic value of mine. For calculation of annual escalation the index can be basis, ठीक है, तो एनसीआई हो गया, बेस ईयर याद रखो 2017-2018। उसके साथ साथ कोल फॉर्मेशन कैसा होता है पूरा हम देखेंगे। कोल सेडिमेंट्री ऑर्गेनिक रॉक है, फ्लेमेबल है, आग लग सकती है, प्राइमरीली उसमें कार्बन कंटेंट ही होता है और कुछ एलिमेंट हाइड्रोजन, सल्फर, ऑक्सीजन ये भी आपको देखने को मिलते हैं। कोल बनता कैसे है? नाउ कोल चीपेस्ट सोर्स है पावर का, if used near the coal mine since it's bulky its transportation to far off places involves high cost. Simple सी बात, अगर वहीं पर कभी आपने देखा कोल माइंस के यहीं पर जनरली प्रोडक्शन किया जाता है क्योंकि उसको ले जाने आने में बहुत ज़्यादा हाई कॉस्ट लगेगी तो और ज़्यादा प्राइसेस भी बढ़ेंगे। कोल बनते कैसे हैं? वही है 300 मिलियन साल वही पेड़ पौधे ज़मीन के अंदर हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर की वजह से कोल बन जाता है, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर कि कोल का प्रोडक्शन अलग अलग जगह करता है, जैसे स्कॉटलैंड, आयरलैंड, रशिया, ये सब हैं। और मेजर कोल्स हैं, पहला है एंथ्रासाइट, बेस्ट क्वालिटी कोल इसे कहते हैं, it contain about eight to ninety percent carbon. Hard coal होता है, in India it is mainly found in the district of Reasi, Jammu and Kashmir में। बिटुमिनस क्या होता है? मोस्टली वाइडली अवेलेबल होता है, यूज्ड कोल रहता है, मीडियम क्वालिटी रहती है, पिछहत्तर परसेंट तक कार्बन कंटेंट होगा। सॉफ्ट कोल इसे कहते हैं, इसे हार्ड कोल कहते हैं एंथ्रासाइट को, इसको सॉफ्ट कोल कहते हैं।
लिग्नाइट क्या होता है? लो क्वालिटी कोल होता है, ब्राउन कलर का होता है, it contain thirty to forty percent ये। पीट होता है middle stage in process of coal formation, चालीस से कम परसेंट तक होता है और इसमें इम्प्योरिटी ज़्यादा होती है। अब यहाँ पर एक और चीज़ है, कोल माइनिंग जो है पावर स्टेशन में वही है, इन्वायरमेंट को डिग्रेड करते हैं, जो वाटर होता है उसको पॉल्यूट कर देते हैं, कार्बन रिलीज होता है तो ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ जाती हैं और इसी के वजह से एसिड रेन और स्मॉग बढ़ जाता है कोल की वजह से, क्योंकि इससे जो निकलने वाली गैसेज हैं एटमॉस्फेयर में जाती हैं और उसी की वजह से एसिड रेन होता है, ठीक है। हेल्थ प्रॉब्लम्स, डेथ सब वगैरह हो सकती हैं। अब ये मैंने पूरा आपको नोट्स प्रिपेयर करके दे दिए हैं, एक्सप्लेन कर दिया है। नाउ अब ये न्यूज़ आई है कुछ सेवन्थ या एट्थ पेज में, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ, उसी पर्टिकुलर कोल की न्यूज़ को ही आगे बढ़ते हुए हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। देखो, death stalks village in Odisha Keonjhar. अब देखो over the past few month जो है सुखमणि मुंडा इकतीस ईयर ओल्ड ट्राइबल वीमेन थी, एक जगह थी जहाँ पर कोल के रिजर्व बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। एक छोटा सा कस्बा है क्योंझार और है यहाँ पर गंधा मर्दन माइंस हैं, ठीक है। जो उड़ीसा से हैं वो बता सकते हैं इसका प्रोनाउंसिएशन, गंध मर्दान माइंस हैं, बिगेस्ट आयरन ओर माइंस हैं उड़ीसा में। अब कोल और आयरन ओर या जिधर भी से यहाँ एक्सट्रैक्शन किए जाते हैं, ठीक है, वहाँ पर क्या होगा, जो देखो मेजर यहाँ पर इस जो विलेज में, जो क्योंझार डिस्ट्रिक्ट में हुआ क्या है, विलेज डज नॉट हैव आंगनवाड़ी, मतलब यहाँ पर फोकस नहीं किया जा रहा है, पुअर वो है, वहाँ के एमएलए उतना रिस्पॉन्स नहीं कर रहे हैं। और इससे पहले पाँच हज़ार करोड़ के जो आयरन है वो एक्सट्रैक्ट कर चुके हैं इससे पहले पाँच साल में। सेफ ड्रिंकिंग वाटर नहीं है, पॉल्यूशन होता है। तो अगर अगर बात करोगे ऐसे कुछ एग्जाम्पल देने की तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं कि आयरन और आयरन और रिजर्व है यहाँ पर, और उसकी वजह से पानी इतना पॉल्यूट होता है, वहाँ पर बेसिक फैसिलिटी नहीं है, उतनी अवेयरनेस नहीं है कि वो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जाएं और पहले उसमें। हालांकि 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने देखो सॉल्यूशन तो वही होता ना, सुप्रीम कोर्ट करती है intervene, order the levy of fines और miners for violation of environmental laws, अगर आपने ब्रेक किए तो आप पे फाइन लगेगा। नाउ नेक्स्ट बात करते हैं स्टबल बर्निंग की। बायो डिकम्पोजर सॉल्यूशन जो है स्प्रे किए गए पर्टिकुलर दिल्ली गवर्नमेंट ने भी और सेंटर को भी ये सजेस्ट किया कि पर्टिकुलर आप पंजाब, हरियाणा, इन सब के फार्मर्स को क्या करो, बायो डिकम्पोजर फ्री में दो। देखिए एक सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसी है वेपकॉस। अब ये दिल्ली गवर्नमेंट का इनिशिएटिव है, तो इसके लिए ट्रांसपेरेंसी के लिए कुछ किया गया है क्या? यस, सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसी है वेपकॉस। अब उसके रिस्पेक्ट में ये काम क्या करेगी, ये एक थर्ड पार्टी ऑडिट है जो देखेगी कि बायो डिकम्पोजर का क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है। ये एक अच्छा इनिशिएटिव है जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ट्रांसपेरेंसी के लिए लगाया हुआ है। The agency in its report has describe the biodecomposer is better solution for stubble decomposition, और रिपोर्ट में ये भी बोला कि ये एक अच्छा सॉल्यूशन है। तो अब फार्मर की जो इनकम है 2022 तक डबल करने का उसमें एक रोल पार्टिसिपेट करेगा बायोडिकम्पोजर। इस पर आंसर राइटिंग कैसे पूछी जाएगी या यूपीएससी मेंस कैसे क्वेश्चन पूछेगा उसको डिस्कस करते हैं। नाउ देखिए, इस पर हम ऑलरेडी दो साल पहले भी आंसर राइटिंग कर चुके हैं 27 अगस्त को, और इससे पहले 30 अक्टूबर 2020 को। एडिटोरियल बेस्ड क्वेश्चन था, identify the issue related to stubble burning, effective policy क्या हो सकती हैं, इसके सॉल्यूशन क्या हैं, अपॉर्चुनिटी, किसानों को फ़ायदा क्या मिलेगा। आप ये सर्च कीजिए 27 august UPSC mains question pr publication, तो आपको पूरी आंसर राइटिंग मिल जाएगी और यही आंसर राइटिंग आपको हमारे फ्री ग्रुप में भी मिल जाएगी। अब बात करते हैं आज के एडिटोरियल की। सबसे पहला है वही जो देखिए अजय मिश्रा हैं, स्टेट फॉर होम मिनिस्टर हैं, सेंटर होम मिनिस्टर के नीचे काम करते हैं, union ministry of state for home affair home, Ajay Mishra. अब हो क्या रहा था, यूपी का एक जगह है लखीमपुरी, वहाँ पर क्या है, किसान प्रोटेस्ट करके घर को वापस आ रहे थे और पर्टिकुलर माना जा रहा है कि जो आशीष मिश्रा है उसका जो काफिला गया, किसानों के ऊपर गाड़ी चढ़ा दी गई। सेकंड है जर्नलिस्ट कोई मारे गए, सिविलियंस मारे गए, तो उसके चलते हुए इन पर केस रजिस्टर हुआ। अजय मिश्रा का कहना था कि आशीष मिश्रा उस जगह पर जहाँ पर इंसिडेंट हुआ वहाँ पर थे ही नहीं, किसी और जगह पर थे। तो यहाँ पर अब सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन करते हुए, मैंने एक सॉल्यूशन हमेशा बताया है कि अगर ट्रांसपेरेंसी, अगर सरकार अकाउंटेबल नहीं है तो एक कोई गवर्नमेंट का जो इंस्टीट्यूट है या नेशन का कोई इंस्टीट्यूट है जो इंटरवीन कर सकता है, यस सुप्रीम कोर्ट। उसने 24 घंटे में उत्तर प्रदेश जो पुलिस से रिपोर्ट मांगी कि आप 24 घंटे के अंदर इस पर्टिकुलर इंसिडेंट की मुझे रिपोर्ट दो, और उसके बेसिस पे एक स्टेटमेंट भी दिया कि सीरियसनेस बिल्कुल भी नहीं दिख रही है यूपी पुलिस में। तो इसके चलते हुए अभी जो है आशीष मिश्रा को अरेस्ट किया गया है, ठीक है, और वो भी नॉन कॉपरेशन के बेसिस पे कि कॉपरेट नहीं कर रहा था या पुलिस आंसर नहीं कर रहा था तो उसको अरेस्ट कर लिया गया। क्या नोट्स बनाने की ज़रूरत है? बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर से मेंस का कॉन्सेप्ट मैंने बता दिया है, सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन कर सकती है और सुप्रीम कोर्ट अगर पर्टिकुलर गवर्नमेंट को अकाउंटेबल जो है अगर रहना है, ट्रांसपेरेंट रहना है, तो सुप्रीम कोर्ट वहाँ पर चेक एंड बैलेंस का भी काम करेगी। सेकंड है वही जो एयरलाइंस है हमारी एयर इंडिया, उसको जी आर डी टाटा ने बनाया था 1932 के दौरान, और अब वही टाटा सन्स के पास दोबारा आ चुकी है, हंड्रेड परसेंट इसका ओनरशिप है। इसमें पचपन से ज़्यादा डेस्टिनेशन है, तीन हज़ार से ज़्यादा लैंडिंग और पार्किंग स्लॉट्स उसके पास हैं, एक सौ इकचालीस एयरक्राफ्ट उसको मिले हैं। और इसके चलते हुए अभी कोविड नाइन्टीन के बेसिस पर प्राइसेस भी बढ़े थे ऑयल के, तो बिट चैलेंजिंग तो रहेगा टाटा सन्स के लिए। अब देखते हैं ओवरकम कैसे करते हैं, बट ये भी आपसे पूछा नहीं जाएगा। हालांकि यही है, डिसइन्वेस्टमेंट पूरी तरह कर दिया इसमें, जिसमें 51 परसेंट से ज़्यादा है हंड्रेड परसेंट ओनरशिप। तो भारत को उसमें क्या हो रहा था, लॉस हो रहा था, तो सरकार का एक ये रहता है कि जिस जहाँ पर जो लॉस सफ़र कर रही है उसको बेचने की बात करते हैं ताकि वो जो पैसे हैं वो कहीं और इन्वेस्ट किए जाए।
नाउ नेक्स्ट एडिटोरियल है Taiwan flash point in the Indo Pacific region. देखिए चाइना की बात करूं तो डोमिनेट कर रहा है साउथ चाइना सी में, ताइवान में। ताइवान की हिस्ट्री मैं बताऊंगा। इनिशियल में जो ये दिया गया है कि 1949 में कैसे बना, स्ट्रेटेजिक एम्बिग्यूटी क्या थी, वहाँ के लीडर्स कब आए मेन जो चाइना से ताइवान में, ये पूरी हिस्ट्री यहाँ पर दी गई है। दूसरा, ताइवान के बहुत सारे मेनलैंड चाइना में इन्वेस्टमेंट भी हैं बहुत ज़्यादा, तो इसके बेसिस पे भी अभी अगर इंडिया और ताइवान के रिलेशन बढ़ते हैं तो और ज़्यादा जो चाइना है डोमिनेटिंग हो जाएगा, ठीक है। तो और इंडो पैसिफिक रीजन में और ज़्यादा डिस्टर्बेंस क्रिएट हो जाएगा। ताइवान की प्रेजेंस से इंडिया और ताइवान का रिलेशन बढ़ेगा, तो उसके बेसिस पर वो ट्रिगर करेगा किसको, चाइना को, और उसके अपोज में यूएसए भी आएगा। यूएसए क्यों आएगा इससे पहले आप सबको पता है। क्वाड कंट्रीज़ कौन सी हैं आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जैसे ऑस्ट्रेलिया, जापान, इंडिया और यूएस। अब यहाँ पर जो ये क्वाड कंट्रीज़ हैं इनका मेन स्पेसिफिक फोकस यही रहता है कि जो चाइना को कंटेन किया जाए इंडो पैसिफिक रीजन में, यानी कि इस रीजन को इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन में है। और पर्टिकुलर इसको हम क्यों बात करते हैं, इसलिए क्योंकि इंडो पैसिफिक रीजन क्या है, यहाँ से जो ट्रेड है बहुत ज़्यादा होता है। अब मैं बात करूंगा ताइवान की, थोड़ी सी हिस्ट्री जान लेते हैं ताकि आपको ताइवान की हिस्ट्री पता चल सके और कैसे ट्रिगर पॉइंट बनता है जो है इंडो पैसिफिक रीजन में। सबसे पहले बात करेंगे ताइवान है कहाँ। देखिए चाइना है और इसके बगल में है ताइवान, ठीक है। अब देखिए हुआ क्या, बहुत सिंपल सी बात है। पहले मैं कुछ स्टोरी बता देता हूँ, फिर उसके बाद ताइवान बसा कैसे वो थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे। What is the history of Taiwan, इसको डिस्कस कर लेते हैं। बात है जो ताइवान में ऑस्ट्रोनेशियन ट्राइबल पीपल हैं, माना जाता है कि साउदर्न चाइना से, मतलब कहने का मतलब ये चाइना है, इसका जो साउदर्न पार्ट है यहाँ से ऑस्ट्रोनेशियन जो ट्राइब आई वो सबसे पहले माइग्रेट की इसको पार करके ताइवान पे, राइट। ये तो था मोटा मोटा हिस्सा। अब इनिशियली में जो ताइवान था वो चाइना ऑपरेट करता था सोलह सौ तिरासी से लेके अठारह सौ पचानबे तक। सेवनटीन सेंचुरी में बहुत सारे लोग चाइना से ताइवान जाने लगे, बट उसी दौरान जापान, जब वर्ल्ड वॉर चल रहे थे, जापान जीत गया। और उसके बाद की बात है, अब जब भी ये सब चीज़ें हो रही थी 1895 के पहले, जब वर्ल्ड वॉर से पहले सिनो जापानीज़ वॉर होता है, मतलब चाइना और जापान का वॉर होता है कब, 1895 में। देखो एक चीज़ याद रखना, 1683 से 1895 तक उस कबीले में जो ऑस्ट्रेनेशियन ट्राइबल पीपल गया होगा साउथ चाइना से, ताइवान में चले गया। उसके बाद उस तक चाइना ने उस पर रूल किया। अब होता क्या है, 1895 में एक वॉर होता है जिसमें जापान जीत जाता है और चाइना क्या करता है, ताइवान का पार्ट क्या है जापान को दे देता है। फिर उसके बाद सेकंड वर्ल्ड वॉर आता है, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। फिर सेकंड वर्ल्ड वॉर होता है, जापान हार जाती है, तो चाइना रूल करने लग जाता है फिर से ताइवान में। अब ताइवान में क्या होंगे, बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो चाहते होंगे ताइवान को और अच्छे से डेवलप करना, क्योंकि चाइना तो आधे से ज़्यादा पैसा जो है वो चाइना ले जाता है, जितना भी रिज़र्व है, जितनी भी ये चीज़ें हैं, जितना भी पैसा है, एक तरह से वहाँ पर ना अस्पताल खोलेगा ना एजुकेशनल इंस्टीट्यूट, मतलब कुछ नहीं खोलेगा, डेवलपमेंट नहीं होगा। और उसके बेसिस पर सिर्फ जैसा पाकिस्तान अभी है, पाकिस्तान के देखिए वेस्ट पाकिस्तान अभी का जो पाकिस्तान है उसने ईस्ट पाकिस्तान को सिर्फ वहाँ से रेवेन्यू लिया, वहाँ पर कोई डेवलपमेंट नहीं करता था, तभी वो ईस्ट पाकिस्तान टूटा, अभी का बांग्लादेश है। अब होता क्या है, कुछ आगे के ईयर्स में केएमटी गवर्नमेंट जो चाइना में है, कम्युनिस्ट आर्मीज से हार जाती है under the Mao Zedong and they were fled to Taiwan in 1949. China asserted they were only one China and Taiwan is an inalienable part of it. China वही कर, कहती है कि जो ताइवान है वो एक अलग कंट्री नहीं है, वो हमारा ही पार्ट है और यहाँ पर वन कंट्री टू सिस्टम यहाँ पर हम करेंगे, यानी कि ऑटोनॉमी दी जाएगी ताइवान को, बट कोई भी ऐसा नहीं है कि आप अलग ताइवान कंट्री हैं, ऐसा लोगों को नहीं बोलोगे। अब लोगों को नहीं बोलने का मतलब क्या है, यूनाइटेड नेशन क्या रजिस्टर करेगी या नहीं इस ताइवान को एज ए कंट्री। दूसरा, अफ्रीकन देश, सेंट्रल अफ्रीकन देश और सेंट्रल अमेरिकन जो स्टेट्स हैं वो ताइवान को एक कंट्री नहीं मानते और डायरेक्ट रिलेशन किससे रखते हैं, चाइना से रखते हैं। अब इंडिया और जो है ताइवान के बीच में रिलेशन अच्छे हैं, ट्रेड भी होता है और उसके बेसिस पे अगर मैं बात करूं अभी प्रेजेंट लेवल पे जो सबसे ज़्यादा कोविड की इन्फॉर्मेशन दी थी वो ताइवान ने ही दी थी और इसके चलते हुए ट्वेंटी फोर्थ मार्च और 6 अक्टूबर ये भी हम दो बार कर चुके हैं, discuss the possible way to recalibrate the relation between India and Taiwan. हम टूरिज्म पे बात कर सकते हैं, हम हेल्थ पे बात कर सकते हैं, एग्रीकल्चर पे बात कर सकते हैं और इवन सबसे ज़्यादा इंडिया को अगर मैं कहूँगा हेल्प करी और वर्ल्ड को हेल्प करी वो ताइ ताइवान ने की थी कोविड नाइन्टीन के बेसिस पर उनकी इंफॉर्मेशन सबसे ज़्यादा उन्होंने स्प्रेड की थी, राइट। नेक्स्ट है तमिलनाडु से रिलेटेड, आपको ये जानने की ज़रूरत नहीं है, स्पेसिफिक था, ये मंथ वाइज डेटा रहता है एम्प्लॉयमेंट सर्वे का, इसको डिस्कस करने की ज़रूरत अभी हमारी नहीं है। ये अवार्ड से रिलेटेड, अब अवार्ड से वैसा वाला अवार्ड नहीं है। यहाँ पर जो नोबल प्राइज़ दिए जा रहे हैं, अभी यहाँ पर वही बात की गई है कि एक तंजानिया से भी जो हैं उनको मिला नोबेल प्राइज़। अभी तक जैसे अमेरिकन, जापानीज, चाइनीज़ जो डेवलप्ड देश हैं, डेवलपिंग देश हैं, उनके बेसिस पर उन उनको नोबेल प्राइज़ दिया जा रहा था, बट यहाँ पर नोबेल प्राइज़ अभी तंजानिया के एक राइटर को भी मिला है, तो ये एक अच्छी बात है, यहाँ पर पूरा उन्हीं के बारे में दिया गया है। ठीक है, चलिए इंडिया चाइना डिसएंगेजमेंट की बात की जा रही है एलएसी में, और थर्टींथ राउंड ऑफ कॉप्स कमांडर की बात हुई, मतलब इसमें हाई मिलिट्री ऑफिसर लेवल की बातें होती हैं और उसके बेसिस पर, डायलॉग के बेसिस पर ये सॉल्यूशन निकाले जाते हैं। अभी एक माइनॉरिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है आसाम में और वो बोलती है राज्य सरकार से, आसाम की सरकार से कि आप वाइट पेपर इशू करो। आपने जितने भी किसानों को उनकी ज़मीन से निकाला है, आप ये बताओ कि उनको रिहेबिलेट कहाँ करवाया गया। ये बात अभी माइनॉरिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन कह रही है। मतलब माइनॉरिटी जो कम्युनिटी होगी उन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई, वो अभी डिमांड कर रही है कि जो किसान है सबसे ज़्यादा वल्नरेबल है। मतलब उन्होंने इस मुद्दे को उठाया और बोला जो लोगों को आपने हटाया क्या कंपनसेशन दिया उनको, स्पेशली वीमेन और चिल्ड्रंस को। तो क्या होता है, एक वाइट पेपर है क्या, ठीक है, कि क्यों इस ऑर्गेनाइजेशन ने डिमांड की आसाम सरकार से कि आप वाइट पेपर को इशू करो। तो वाइट पेपर क्या होता है, भारत सरकार इसे इश्यू करती है, सर्वे बेस्ड ये चीज़ें होती हैं कि कितने लोग हैं, कितने लोगों को किसी भी पर्टिकुलर चीज़ में हो सकता है वाइट पेपर, ठीक है, मतलब वो सब सेट ऑफ इंफॉर्मेशन होता है। अब वाइट पेपर दूसरी चीज़ में भी अप्लाई होता है। एक तो ये कि क्या सरकार ने कोई पॉलिसी बनाई, कितने लोगों को एक जगह से, अगर जैसे टेहरी डैम अगर आपने पढ़ा होगा उत्तराखंड की हिस्ट्री में, तो नाइनटीन नाइन्टीज़ की बात है जब टेहरी डैम पूरा 2005 में तो पूरा डूब गया था ओल्ड टेहरी। मतलब अगर टेहरी गढ़वाल अगर आप देखोगे अभी मैप में तो उसका जो नॉर्दर्न पार्ट है ओल्ड टेहरी वो पूरा सबमर्ज हो गया था। उसके बाद वहाँ से उत्तराखंड की सरकार ने वहाँ से लोगों को नई, मतलब उसके साउदर्न 24 किलोमीटर नीचे एक शहर है अभी की जो नई टेहरी है वहाँ पर बसा दिया। तो कितने लोगों को वहाँ पर बसाया, रिहेबिलेट करवाया, किसी को जॉब दी या नहीं, तो अगर वो जो पेपर बनेगा उसी को कह देंगे हम white paper. Generally white paper personal data होता है सरकार का भी, डिस्क्लोज नहीं करते हैं, बट मेजर चीज़ें में जब लोगों के हित के बारे में बात आई, फंडामेंटल राइट के बारे में बात आई, तो उसमें वाइट पेपर इशू करने की डिमांड हम कर सकते हैं। वाइट पेपर एक दूसरे तरीके भी होते हैं जहाँ पर्सन की पर्टिकुलर आइडेंटिटी होती है, इसी से इनडायरेक्ट वे में उसी के नीचे होंगे ये सब क्लॉज। उनके इंफॉर्मेशन, रिलीजियस बिलीफ, किस धर्म को फॉलो करते हैं, सेक्सुअल ओरिएंटेशन क्या है, ये सब चीज़ें हैं। और एक कमेटी भी बनाई थी श्री कृष्णन की कि ऐसे इनको प्रोटेक्ट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। नाउ नेक्स्ट न्यूज़ है ex Nepal minister Kalapani issue से रिलेटेड भारत की बात कर रहे थे, ये जिक्र आया। बट क्वेश्चन ये है कि कालापानी का जो इशू है इंडिया और नेपाल के बीच में क्या है, ठीक है। नाउ सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका जो लोकेशन है मैप बेस्ड। ये है नेपाल, ये है चाइना, ये है इंडिया, ये वाला, ठीक है।
इस ये है पिथौरागढ़। ओके, पिथौरागढ़ एक ज़िला है उत्तराखंड में। यहाँ पर है काली पानी, जो नदी आती है वो यहाँ से देखो चाइना, नेपाल और इंडिया से गुजरते हुए आती है। अब यहाँ पर है आपका लिपुलेख, ये ट्राई जंक्शन में है। लिपुलेख एक ट्राई जंक्शन है, देखो यहाँ पर चाइना का भी, नेपाल का भी और इंडिया का भी, कुछ पार्ट यहाँ पर नेपाल में भी है, ठीक है, ये वाला। अब बात यहाँ पर ये आती है कि जो ये काला पानी का जो कोर्स है ना, उसमें का जब ट्रीटी साइन हुई थी, ट्रीटी ऑफ सजौली 1815 में, यहाँ पर बात की गई थी, ये देखो ये नेपाल का है और ये उत्तराखंड का है, मतलब इंडिया का है। तो यहाँ से ईस्ट को नेपाल होगा, यहाँ से वेस्ट को उत्तराखंड होगा। बट आप सबको पता है पानी का जो नदी का कोर्स है हमेशा चेंज रहता है। कभी मानसून ज़्यादा हो गया तो सिंपल सी बात है ये पानी ज़्यादा हो जाएगा ना फ्लो, और कहीं का कोर्स का एक्शन चले जाएगा। तो अब यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा फोकस नहीं किया जाता है कि इसकी बाउंड्री अब यहाँ पर से होगी और या यहाँ से होगी, क्योंकि सबसे ज़्यादा ये रहता है कि आपको याद रखना, अगर कभी भी दो ज़मीन के टुकड़े करने हो, दो देशों के बीच में बांटने हो, तो सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट वो तब रहते हैं जब उसके बीच से अगर कोई नदी जा रही हो, क्योंकि नदी एक ऐसा नहीं है कि स्टेबल है या स्टैटिक है कि यहीं से पास होगी। जब बारिश ज़्यादा आएगी, बाढ़ आ सकती है, तो कोर्स ऑफ एक्शन बदल जाएगा। अगर वो कोर्स ऑफ एक्शन बदलेगा तो उसके बेसिस पे जो लैंड है उस पर इम्पैक्ट पड़ेगा, तो कहीं ना कहीं अब डिस्प्यूट और ज़्यादा बढ़ जाएंगे किसके बीच में, इंडिया और नेपाल के बीच में। तो वही है जो काला पानी का इशू है। मैं इसको आपको नोट्स के बेसिस पर भी एक्सप्लेन करता हूँ। इंडिया नेपाल काला पानी टेरिटोरियल इश्यू। काला पानी टेरिटोरियल इश्यू है क्या? सबसे पहले Kalapani lies on the eastern most corner of Uttarakhand का पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट, जैसा मैंने अभी बताया। नेपाल और इंडिया के बीच में बोथ इंडिया और नेपाल ले क्लेम टू काला पानी, दोनों ही कहते हैं कि काला पानी वाला एरिया हमारा है। The dispute was revived in November 2019 when India published a revised political map showing the newly created Union Territory of Jammu and Kashmir and Ladakh. उसने दिखाया तो ये डिस्प्यूट, नेपाल ने भी ये डिस्प्यूट उठा दिया कि हाँ काला पानी वाला भी हमारा रीजन है। नेपाल प्रोटेस्ट किया immediately and drew attention to the issue. Very recently India inaugurated the Dharchula Lipulekh Pass link road cutting across the disputed Kalapani area. The road is used by the Indian pilgrim to Kailash Mansarovar. हाल ही में क्या किया भारत ने, इनॉग्रेट किया एक लिंक धारचूला से लिपुलेख। अब लिपुलेख वही है ना, मानसरोवर तिब्बत वाला, ठीक है। वहां पर अगर जाना है तो मैंने ट्राई जंक्शन बताया था, तो धारचूला से, धारचूला एक जगह है पिथौरागढ़ जिले में ही है, ठीक है। अगर मैं यहाँ से अपने यहाँ से बात करूँ जहाँ पर मेरी अभी प्रेजेंट लोकेशन है, वहाँ से लगभग हो सकता है 85 से 90 किलोमीटर के बीच में यहाँ से, ठीक है, मेरे जगह से।
तो वहाँ पर लिंक बनाया ताकि मानसरोवर हमारे जो भारतीय पिलग्रिम हैं वो जा सकें। Nepal hit back by summoning the Indian ambassador to Nepal Vinay Mohan to convey a formal protest जारी किया। अब यहीं पर यही इशू है, मैंने पूरा ट्रीटी ऑफ सजौली ये सब आपको बता दिया है। ना वर्ल्ड पेज की न्यूज़ डिस्कस कर लेते हैं। Scientist behind Pakistan nuclear bomb Abdul Qadeer Khan passes away. The disgraced atomic scientist known as the father of Pakistan nuclear bomb under the clandestine enrichment program and the infamous for his controversy role in the nuclear proliferation died here on the Sunday after a brief illness. ठीक है, अब यहाँ पर क्या है, इसके साथ बहुत सारी कंट्री में डिस्प्यूट भी चले और उनके बारे में बात आई है। हालांकि ये देखिए जो ये हैं अब्दुल कादिर खान, क्योंकि पहले पाकिस्तान तो था नहीं, पाकिस्तान तो इंडिया की वजह से आया है। 1936 में भोपाल में पैदा हुए, माइग्रेट किए गए पाकिस्तान में उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, और यहाँ पर पाकिस्तान में अभी न्यूक्लियर बॉम्ब जो भी बनाया गया है, और इनको ये भी बोला जाता है कि Khan considered as the father of Pakistan nuclear bomb is revered at the home as hero. He was also called man who built the Muslim world first atomic bomb. तो मुस्लिम वर्ल्ड में सबसे पहला जो पहला नेशन था एटॉमिक बॉम्ब का, वो यही लेके आए, ऐसा बोला गया। ठीक है, और क्या है कुछ काम का है हमारे, ये ताइवान अभी won't bow to Chinese pressure, दबेगा नहीं ऐसा बोला गया है। Iran makes twenty more percent enrichment uranium, Iran जितना ज़्यादा एनरिचमेंट करेगा यूरेनियम का इंडिया के लिए वो अच्छा नहीं है, क्योंकि यूएस और ज़्यादा सैंक्शन लगा देगा, हम ईरान से तेल लेते हैं तो और ज़्यादा कम हो जाएगा वो। डोनाल्ड ट्रंप के समय में तो बहुत ज़्यादा कम हो चुका था। ठीक है, आ, यहाँ पर और कुछ है क्या? इराक में जनरल इलेक्शन चल रहे हैं, मनी वाइज आपका कुछ देखने का नहीं है। स्पोर्ट्स, अब स्पोर्ट्स में यूपीएससी ने स्पोर्ट्स भी डाल दिए इस बार, जो कितने दस बारह साल से नहीं दिया था आज, फिर भी बता देता हूँ। अब सेमीफाइनल है, फाइनल की आईपीएल की बताऊंगा, ठीक है, मजाक की बात कर रहा हूँ, पर ऐसे क्वेश्चन नहीं आएंगे। पर नाम से क्रिकेट का भी इवन एक क्वेश्चन आया है कल, सौ क्वेश्चन मैंने आपको जब पढ़ाए तो आपने देखा होगा, क्रिकेट का भी एक क्वेश्चन आया कि कैसे टीम जीतती है। यार किसका इंटरेस्ट ही नहीं है तो वो उस वीडियो में मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है। अभी आज की इस वीडियो में इतना ही। आज का जो एंड कोड रखेंगे वो रखेंगे Sidhu, S I D H U. Thank you, have a nice day. और एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि पंद्रह अक्टूबर से जितने भी जितने लोग चाहते हैं कि फ्रेश स्टार्ट करें दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस के लिए, प्री और मेंस के लिए एक साथ, मैं एक सब्जेक्ट को पर्टिकुलर प्री मेंस दोनों एक साथ पढ़ाऊंगा आपको लाइव, ठीक है। तो मैसेज कर दीजिए व्हाट्सएप में, अपनी सीट बुक करा सकते हैं। Thank you, have a nice day.